पार्टीकल अच्छ है कि पार्टी के पदेन बदादिकारी जो निर्वान वर्स में तैयार हुए प्रदेश वर दसलाख प्रदेश का निर्मान करें दसलाख लोगों का प्रस्षिशन करें और प्रस्षिशन करके इस राजे के मौलिकता इस राजे के गठन के उतेश और इस राजे के भौईश्य के लिए संगर्सरत हो ये पार्टी की तैयारी है पार्टी इस मचल से लोगों को जोडना उनके विचारों को जोडने का भी काम कर रही है पार्टी उन सभी जारकंड के लिए हित सोचने वाले जारकंड के लिए काम करने वाले लोगों की विचारों का शम्मान करती है उनका आधर करती है और समावेस करती उन विचारों का समावेस का भी निश्चय हम सभी लोग उने लिया है चुकि जारगन किसी की एकल प्रोपर्टी हो नहीं सकती किसी एक सोथ से कोई देश, राजी या घर भी नहीं चलता है तो इसलिए जारगन के लिए अजसे छोचने वाले लोगों को ये पटल पर लाना उन्हें काम करने और नित्वित देने का मौका देना और इसी की तैयारी हम सब कर रहे हैं कि ये प्लेटफॉम है उस सभी के लिए है सब लोग आए और जारगन के लिए जोडने का पूरा विशय हम लोग ने तयार किया हमारी पार्टी के अंदर आज दल में कई ऐसे लोग जो प्रतच रूप से सामने आए अलग-अलग जगा से ओनलाइन प्रपुद लोग ने आज सदिस्ता गरन किया साथ जारगन टीका को नितु देने वाले परिवार के सद़ सथील को प्र格 राज्टी में इस परते चिस के लिए सामने आकर नितु देने का निश्री किया है लेकिन जारगन की पाच्छान वाला परिवार और पसांने आया है वीआ ही निचुमने का संकल लिए जारकंड ने इस तरहें किया और किसी और बड़ोस ने सरकार में किया है यह नोडिपिकेशन किसका नोडिपिकेशन किसने निकाला जिस भासा विवाद को लेकर इतना बड़ा अन हो रहा है गाउं सामने आ रहे हैं या उश्क्ता क्यों पड़ी चुकि जारकंड में गठित सरकार ने ये नोटिफिकेशन निकाला और अब उन्हीं के मंतरी इस बयान को कर रहे हैं उन्हीं के मंतरी इस बात को बोल दे जा रहे हैं इस पूरे समय में क्या ये उचित नहीं बनता था कि इस पूरे विशाई पर जारकंड के मुख मुंत्री सामने आकर ब्यान दे आप जारकंड में ये सारी घटनाएं देख रहे हैं लोग गाउं से एक नौजवान पढ़ने वाला नौजवान सड़क पर आके अपनी आवाज अपने हिद की बात और चर्चा करने लगा है जारक इसकी गिंती ठीक कर सकती है लेकिन यहां के भावनाओं को समान नहीं दे सकती है उनका फर्च था कि सामने आते और इस विशाई पर जो भी हुआ है उनको जबाब देना चाहिए था कोई नजन पृतनिदी इससे भाग नहीं सकते हैं चूप रहना गलत चीज को बल देना हो का इसलिए मैं यह सोचता हूं कि जारकंड के लिए अगर थोड़ा भी सोचते हैं तो तुरत सामने आकर इसको इसपश्ट करना चाहिए परना सरकार का क्रियेट किया हुआ भी सही है सरकार उस सत्तर का मामला जिस तरह से आग लगाना फिर बुजाने का काम करना अब वो से बचे और हम सब का परियास है कि जारकंड में उनके उद्देश को सफल ना होने देना जो उनका उद्देश है कि जारकंड में कोविट काल दो साल उनका बीद गया दो साल में जो दाइत्तों उनका था जो संकल्प उनका था जो निश्य उनका था जो निश्य की इतनी वो बोल रहे हैं कि ये पूरा जो बोकारो धनवान में लोग उत्रे थी इस पे आसू और बीजेपी के लोग हैं। कि ये पहले ही जैसे ही टीएसी को लेकर इन्होंने टीएसी को लेकर सरकार ने नई रूप से टीएसी को गवर्मेंट का डिपाड बनने का पूशिश किया। कर सके राज के निर्नाईों का मुल्यांकन कर सके और उनको दिशा दे से ये उनका काम होता था। कि ये टीएसी के लिए फंड राते थे टीएसी के खंच के चित्र होते थे उन सबी इन्होंने उसको एक अपने सिंगार में अपने जनप्रतिनी दिवों के सिंगार से सजाया और उसके मूल्य भावनाओं को ठेस पहुचाने के काम किया। जब टीएसी के मूल्य उद्देश की खोंच्वीन प्रारम हुई जब महामईम हस्कार राजपाल जी के ओपिस से इसके गठन के ओचित्ते पर राश्टपती बहुन भावन भेजा जाता है वहां का डायरेक्शन आता है और इन डायरेक्शन को आज आपके सामिल रखते हैं अब बरेक्शन को आज सामिल हुए पार्टी में पार्टी का विजन क्या है कैसे इस्तमाल करेंगी क्योंकि आपका नारा था 2019 में गाऊं की सरकार कैसे इस्तमाल करेंगे बाहर उसके राजी के लिए सोचने वाले विचार करने वाले वह इसे नौजवान साथी वह इसे प्लेटफर्म नहीं में पाता था, इनकी सोच में वो चीज समाहित नहीं हो पाती थी, ये करने का कुछ राजी के लिए करने और जोगदान देने का जगह नहीं था। इस पूरे प्लेटफर्म को उपिन किया है, उनके लिए जगह सुनिशित की है, और राज को सजाने में वो अपना जोगदान अपने हुनर के अनुसार, अपनी काबलियत के अनुसार कर सकते हैं, ये उनके लिए जगह नहीं चोड़ा। सुदेश जी एक सवाल ज़ार्खंड में बड़ा घूम रहा है, कि ज़ार्खंड में ज़ार्खंड ही कौन है, आप लोग ने 1885 आपकी सरकार जब थी पिछली सरकार में, ये 1932 की बात करके आया थे, लेकिन कहीं जमीनी अस्तर पर दीख नहीं है, आप लोग कन्फ्यूज ह सुदेश जाती है, और उनको लुभावने के लिए इस तरह के हरकरत करते हैं, जो बाद में उसको पस्थाना पड़ता है, हमारा बड़ा इस पस्थ एक दल के नाते, एक राजनेता के नाते, जो छित्र और जो दाइत और जो संक्याबल है, चुकि इसमें संक्याबल बहुत बरतमान सरकार ने, तब भी हमनों बड़ा लिखीत रूप से दस्तमाईज हमारा डेडी है, कि हम कैसे स्थानियता को डिफर्केट करते हैं, कैसे मिती हम चाते हैं इस परदेश के अंदर, स्थानियता नियोजन, यह बड़ा इस पस्थ है, किसी दल में, इस राजी में, किसी इस राजी के लिए कोई निश्चाई कर पाते हैं, हमने बड़ा इस पस्थ कहा है, कि अभी हमारे लोग 10 से 15 तारिक तक इस राजी के सारे जनपरतेनिदी के पास जाएंगे, जनपरतेनिदी मात्रों केवल विदायक MP नहीं, बलकि जनपरतेनिदी इस परदेश के नेता भी उनके पास जाना और उनसे इस परदेश के जोलंद विशाई पर उनके विचार लेना, ये पार्टी ने करिकरम तई किया है, मेरा अग्रब ही होगा, सर्वदलिय बैठक्ट में आकर अपने विचार संचेत परूप से रखने से अच्छा है, कि दल अपना विचार पब्लिक दोमीन में विचार को रखने का काम करें, ताकि पब्लिक में कंफ्यूजन ना सर्व, जार्खन के सिक्छा मंत्री इन दनों काफु चर्चे में है, पुछला दहन तक किया गया है, क्या कहना चाहें हो उनके स्टेटमेंट करें वो एक चीज़ और बोले जब हमके इंट्रव्यू कर रहे थे, कि शुदे समध तो किसी भी बात को खुल कर नहीं बोले, भाशा भी बाद है, वो भुजपुरी मगी का नाम नहीं ले रहे हैं, और जब उनकी सरकार थी, तो दूतिय भाशा में उनकी सरकार नहीं हाँ पर भ अधका ओनर उने भी करना है, ओनर ये करिए, कि ये सरकार आपकी, ये दाइद तो आपका है, ये जो भासा का चिठी निकला ये आपका है, हब ये जबाब आपको देना है, कि आप क्या करना चाहते हैं, मैं उनके मुखिया और मंत्री जी सी पता हूँ, कि जोलंद ये विश मुख मंत्री जब बने हमन सुरे, तो उन्होंने अपने लिए बीम डबलू खरीदा था, पहला जब कोविट काल था, अभी ठड़ बेम में मंत्रियों के लिए नहीं नहीं फॉर्चूनर गाड़ी आई है, दूसरी तरफ है कि जनता जो है त्रस्त है, उनके काम नहीं हो रह जाते हैं, जब परजा की स्थिती इतनी गंदी है, नोकरी जुबाओं से चीने गए, नोकरी का कोई जगा नहीं मिला, आजीविका चलाना मुश्किल हो गया, उस समय इस परदेश के राजा और राजा का नितित करने वाले मंत्री, इस वुरू आचरन के साथ आने इसको दे आप उनके संसाधन जोगाड में ना लगकर आप अपने जोगाड के लिए अपने आवास जोगाड के लिए लगें, उनके लिए गाड़ियां खरीदी जा रही है, ये कोई राजनेता का बैठा हुआ एक गरीब को नितृत देने वाला किसी राजनेता का आचरन नहीं हो सकत भी खरीख भी में वाला किसी सबत्सान खरीज़ करें वाला को इंते हैं।